मिशन उत्तर प्रदेश के लिए कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। जहां एक तरफ उन्होंने प्रियंका गांधी को पूर्वी यूपी की कमान दी है, तो वहीं दूसरी तरफ वो खुद लगातार बीजेपी को ललकार रहे हैं। अमेठी के बाद आज रायबरेली दौरे पर पहुंचे राहुल गांधी ने यहां एक बार फिर रफायल का मुद्दा उठाकर मोदी सरकार पर जबरदस्त वार किए।
कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी पहले ही कह चुके थे कि यूपी में कांग्रेस कमजोर नहीं है। अब वो यही साबित करने में लगे हुए हैं। तभी तो अमेठी से लेकर रायबरेली तक उन्होंने बीजेपी पर जोरदार हमले जारी रखे। कल अमेठी में कांग्रेस को नए मुकाम पर ले जाने की हुंकार भरने के बाद आज राहुल रायबरेली पहुंचे, जहां उन्होंने किसानों को लेकर रोजगार और रफायल को लेकर एक के बाद एक तीखे तीर छोड़े। उन्होंने कहा कि मैं झूठ नहीं बोलता हूं, जो बोलता हूं वही करता हूं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भगवान का नाम लेकर झूठ बोलते हैं। नरेंद्र मोदी नफरत और क्रोध की भावना का चिन्ह है। धर्म की सियासत में पीएम मोदी पर प्रहार करने के साथ राहुल ने रफायल को लेकर भी हमला बोला। उन्होंने नुक्कड़ सभा में लोगों से पूछा कि क्या आपको अभी तक 15 लाख रुपए मिले, लेकिन पीएम मोदी ने चौकीदारी कर अपने दोस्तों के अकाउंट में जरूर पैसे पहुंचा दिए हैं। प्रधानमंत्री ने लोगों के 30,000 करोड़ रुपए की चोरी की है। प्रधानमंत्री ने उद्योगपतियों के करोड़ों रुपए के कर्ज माफ कर दिए, लेकिन किसानों के लिए कुछ नहीं किया। पीएम मोदी पर बरसने के साथ साथ राहुल गांधी ने रायबरेली में जनता के सामने वादों की फेहरिस्त भी लगाई। उन्होंने कहा कि यहां 101% फूड पार्क बनकर रहेगा, जिससे किसानों को काफी फायदा पहुंचेगा। जीत की हुंकार भरते हुए राहुल ने कहा कि उत्तर प्रदेश और केंद्र दोनों जगह सरकार बनाएंगे। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने मोदी सरकार के खिलाफ बड़ी जीत का दावा तो कर दिया, लेकिन ये तो चुनावी नतीजों के बाद ही साफ होगा कि अब की बार बनेगी किसकी सरकार। DB Live की रिपोर्ट।